तो दोस्तों, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको पता होगा कि वीडियो क्वालिटी के साथ साथ ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी होना ज़रूरी है। ऑडियो क्वालिटी अच्छी होने के लिए आपको एक माइक की ज़रूरत पड़ती है। आज मैं Boya B Y M one collar mic का रिव्यू करने वाली हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये है Boya B Y M one mic का बॉक्स। इसे मैंने अमेजन से ऑर्डर किया है और इसकी कॉस्ट अराउंड रुपीज़ एट हंड्रेड है। इस माइक की एक खास बात है कि ये एयर नॉइज़ को काफ़ी हद तक रिड्यूस कर देता है। इस बॉक्स के पीछे इसके स्पेसिफिकेशंस और फीचर्स दे रखे हैं। इसमें बताया गया है कि ये mic smartphones, D S L R, camcorders, audio recorder के लिए है और ये एक ओमनी डायरेक्शन कंडेंसर माइक्रोफोन है। चलिए देखते हैं इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। इसके अंदर से हमें एक पाउच मिला है जिसमें सब कुछ सेफली रखा गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पाउच के अंदर से काफ़ी सारी चीज़ें निकल रही हैं। इसके अंदर है L R four four battery जो कि कंडेंसर में यूज़ होगी और ये बैटरी कंडेंसर में तभी यूज़ होगी जब हम माइक को कैमरा के साथ यूज़ करेंगे। तो अब मेरे हाथ में आया है क्लिप जिसे हम माइक के साथ अटैच करके अपनी कॉलर में लगा सकते हैं। और ये है एक एडेप्टर। ये एडेप्टर तब यूज़ होगा जब हम माइक को कैमरा के साथ यूज़ करेंगे। अगर आप माइक स्मार्टफोन के साथ यूज़ कर रहे हैं तो आपको एडेप्टर की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो चलिए अब देखते हैं मेन यूनिट को। तो ये है हमारा मेन यूनिट। इसकी एक अच्छी बात यह है कि आपको इसमें एक लंबी सी वायर मिल जाती है। अगर आप काफ़ी डिस्टेंस से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि वायर की लेंथ काफ़ी लंबी है। साथ ही हमें एयर नॉइज़ को कम करने के लिए एक फॉर्म मिलता है। मैंने इसे ऑलरेडी लगा रखा है क्योंकि मैं इसे पिछले दो हफ्तों से इस्तेमाल कर रही हूँ। चलिए अब इसका कंडेंसर देखते हैं। कंडेंसर पर एक तरफ कैमरा लिखा है और दूसरी तरफ स्मार्टफोन। तो जब आप इस माइक को स्मार्टफोन में यूज़ करेंगे तब आपको स्मार्टफोन की तरफ इसे ऑन कर देना है। अब मैं आपको कंडेंसर ओपन करके दिखाती हूँ। जो बैटरी हमें इसके साथ मिली है L R four four battery, इसके अंदर हम लगाएंगे, लेकिन वो बैटरी तभी लगाएंगे जब हम इस माइक को कैमरा में यूज़ करेंगे। जब हम इसे स्मार्टफोन के साथ यूज़ करते हैं तो हमें बैटरी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। इस माइक को परचेज़ करने से पहले मैं Maono A U four hundred lavalier microphone को यूज़ करती थी और इसे मैंने ऑलमोस्ट एक साल यूज़ किया है। वैसे तो ये वाला माइक्रोफोन भी बहुत अच्छा है और इसे भी मैंने अमेजन से ही ऑर्डर किया था और इसकी कॉस्ट है अराउंड फोर हंड्रेड रुपीज़। इसका एक ही ड्रॉबैक है कि ये माइक एयर नॉइज़ को ज़्यादा रिड्यूस नहीं कर पाता और इसकी वायर की लेंथ भी काफ़ी कम है। बट मुझे ये वाला माइक्रोफोन भी काफ़ी पसंद आया, लेकिन अब ये टूट गया है तो मैंने थोड़ा सा बजट बढ़ाकर Boya B Y M one mic purchase किया है। और इसके साथ हमें एक वारंटी कार्ड मिलता है और साथ में एक बुकलेट मिलती है जिसमें डायरेक्शंस दी गई हैं कि हमें किस तरह से इस्तेमाल करना है। अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं इसमें आपको थोड़ा बहुत नॉइज़ आ रहा होगा क्योंकि ये रिकॉर्डिंग डायरेक्ट स्मार्टफोन में हो रही है विदाउट एनी माइक। सो मैं अब आपको इस माइक को यूज़ करके बताती हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा कि माइक एयर नॉइज़ को कितना कम कर देता है। तो चलिए मैं माइक को स्मार्टफोन में लगा देती हूँ।
तो दोस्तों, अगर आपको ये माइक पसंद आया है और आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इसे परचेज़ कर सकते हैं और इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहां से चेक कर लीजिए। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी यूज़फुल रहा हो और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।